हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपके इंट्रोडक्शन टू दीनदयाल का सेकेंड पार्ट है, जिसमें आपको 50 MCQ क्वेश्चन बताऊंगा और आगे के दो पार्ट और बनेंगे, वो कल अपलोड हो जाएंगे। ठीक है, टोटल 200 MCQs का टारगेट जो है पूरा हो जाएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का वीडियो और भी अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा अगर जो अच्छा लगे तो। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 51 है, पंडित दीनदयाल ने किस अधिवेशन में सर्वप्रथम अध्यक्षीय भाषण दिया? ए ऑप्शन है आपका बंबई अधिवेशन में, बी है कालीकट अधिवेशन में, सी है मेरठ अधिवेशन में, डी है पूना अधिवेशन में। तो यहां पर जो सी ऑप्शन है फ्रेंड्स वो होगा आपका बी, कालीकट अधिवेशन में। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 52 है, दीनदयाल पंडित दीनदयाल उपाध्याय सर्वमेव जयते कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? तो ए ऑप्शन दिया हुआ है 16 अक्टूबर 2015, बी दिया हुआ है 16 अक्टूबर 2016, सी दिया हुआ है 20 अक्टूबर 2014, डी दिया हुआ है 16 अक्टूबर 2014। यहां पर जो सही आंसर दिया हुआ है आपका वो दिया हुआ है 16 अक्टूबर 2016, लेकिन ये गलत है फ्रेंड्स। आपका जो सही आंसर होगा वो होगा 16 अक्टूबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में विज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में श्रमेव जयते कार्यक्रम का आरंभ किया था। ठीक है, तो डी वाला ऑप्शन सही होगा। यहां पर जो दिया हुआ है गलत दिया है, सही आंसर आपका डी 16 अक्टूबर 2014। और एक ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि श्रमेव जयते कार्यक्रम आ, किसके द्वारा आरंभ किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कहां पर? तो दिल्ली में, ठीक है, विज्ञान भवन में। तो ये ऐसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपका, एक बार सही से देख करके जाइए। अगला क्वेश्चन है 53, पंडित दीनदयाल के एकात्म मानववाद के अनुसार मानव किस गुण से परिपूर्ण है? ए ऑप्शन दिया हुआ है भौतिक मनोविज्ञान, बी है बौद्धिक और सी है आध्यात्मिक, तो डी है उपरोक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 54 है, जौनपुर चुनाव में पंडित दीनदयाल किसके नाम पर चुनाव लड़ने के लिए मना किया? तो ए है क्षत्रिय, बी ब्राह्मण और सी है कायस्थ और डी है वैश्य। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी ब्राह्मण। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 55 है, पंडित दीनदयाल के व्यक्तित्व का सबसे बड़ा आकर्षण क्या था? ए जमीनी स्तर पर कार्य, बी सादगी पूर्व व्यवहार, सी ए और बी दोनों, डी कोई नहीं। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका सी ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है, पंडित जी के अनुसार जनता के विचार कैसे बदलने चाहिए? ए सतत शिक्षा माध्यम से, बी जन शिक्षा माध्यम से, सी अंग्रेजी शिक्षा माध्यम से, डी हिंदी शिक्षा माध्यम से। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी जन शिक्षा माध्यम से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57 है, पंडित जी ने जनसंघ को कैसे पहचान दिलवाई? ए है एकात्म मानववाद के माध्यम से, बी समाज मानववाद के माध्यम से, सी समुदाय मानववाद के माध्यम से, डी राजनीति मानववाद के माध्यम से। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए एकात्म मानववाद के माध्यम से। ए वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 58 है, दीनदयाल किस बात के पक्षधर थे? ए एकता की अभिव्यक्ति, बी भारतीय सोच, सी ए और बी दोनों, डी ये सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका सी ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 59 है, पंडित दीनदयाल की प्रसिद्ध उक्ति क्या है? ए जो कमाएगा वो खाएगा, बी जो कमाएगा वो खिलाएगा, सी ए और बी दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए जो कमाएगा वो खाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 60 है, पंडित दीनदयाल ने नैतिक नैतिकता की परिभाषा दी। पंडित दीनदयाल ने नैतिकता की परिभाषा दी। ए व्यक्ति बनना है, बी इनकी खोज की जाती है, सी समाज बनाता है, डी संस्कार बनाता है। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी इनकी खोज की जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 61 है, पंडित जी के अनुसार आजादी क्या है? ए हमारी संस्कृति अभिव्यक्ति का साधन बने, बी हमारी सभ्यता सार्थक हो, सी एकात्म मानव दर्शन हो, डी उपरोक्त कोई नहीं। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए हमारी संस्कृति अभिव्यक्ति का साधन बने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62 है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अनुसार संस्कृति की मूल विशेषता है। ए जीवन का एकीकृत रूप, बी जीवन में बहाव, सी जीवन का सामंजस्य, डी ये सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा ए जीवन का एकीकृत रूप। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63 है, शक्ति के बारे में पंडित दीनदयाल का विचार है। ए शक्ति का अनर्गल व्यवहार, बी विनियमित कार्य में निहित, सी आर्थिक कार्य में नियमित, और डी है एकता की एमरूपता। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी विनियमित कार्य में निहित। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 64 है, संघर्ष को लेकर पंडित जी के विचार थे। ए सांस्कृतिक स्वभाव, बी गिरावट का लक्षण, सी अहंकार की उत्पत्ति, डी उपरोक्त कोई नहीं। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका बी गिरावट का लक्षण। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 65 है, समाज में पंडित जी को किस रूप में जाना जाता है? ए प्रसिद्ध दार्शनिक और शास्त्री, बी समाजशास्त्री इतिहासकार, सी पत्रकार लेखक, डी उपरोक्त सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 66 है, मानव प्रकृति के बारे में पंडित दीनदयाल के विचार थे। ए क्रोध लालच, बी प्रेम, सी बलिदान, डी उपयुक्त सभी। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 67 है, दीनदयाल उपाध्याय ने धर्म के विषय में विचार थे। दीनदयाल उपाध्याय के धर्म के विषय में विचार थे। ए व्यापक, बी संकुचित, सी वैशेषिक और डी है आपका दैत्य। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए व्यापक। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 68 है, पंडित दीनदयाल के प्रमुख पत्रिकाएं थी। ए राष्ट्रधर्म, बी पर्जन्य, सी स्वदेश, डी उपयुक्त सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 69 है, पंडित जी आरएसएस के सक्रिय कार्यकर्ता बन गए। पंडित जी आरएसएस के सक्रिय कार्यकर्ता बन गए। ए बचपन में, बी युवावस्था में, सी छात्र जीवन में, डी ये सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है सी छात्र जीवन में। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 70 है, प्रचारक बनने के बाद दीनदयाल अपने विचार व्यक्त किए। ए राजनीतिक स्थिति, बी सामाजिक स्थिति, सी धार्मिक एवं आर्थिक स्थिति और डी ये सभी। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ये सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 71 है, उपाध्याय जी के जीवन में किसके दर्शन का प्रभाव था? A Shankaracharya ji, B Vivekananda ji, C Mahatma Gandhi ji, D Nehru ji. तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए शंकराचार्य जी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 72 है, उपाध्याय जी ने भारतीय समाज में व्याप्त असमानता का विरोध किया। ए है आपका जातिगत, बी समाजवाद, सी ब्राह्मणवाद और डी कुलीन वर्ग। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए जातिगत। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 73 है, दीनदयाल जी ने मंदिर में पुजारी के लिए किस का पक्ष लिया? दीनदयाल जी ने मंदिर में पुजारी के लिए किसका पक्ष लिया? ए है दलित, बी पिछड़े वर्ग, सी ब्राह्मण, डी ए और बी दोनों। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है डी, ए और बी दोनों, दलित और पिछड़े वर्ग। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 74 है, उपाध्याय जी परमेश्वर को प्राप्त करने का अधिकार माना है। उपाध्याय जी परमेश्वर को प्राप्त करने का अधिकार माना है। ए एकल अधिकार, बी समान अधिकार, सी भिन्न अधिकार, डी कोई नहीं। तो आपका जो सही ऑप्शन है वह है बी समान अधिकार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75 है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अनुसार हिंदुत्व क्या है? ए एक जीवन पद्धति का नाम, बी व्यक्तिगत जीवन का नाम, सी समान जीवन का नाम और डी है ये सभी। तो आपका ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, एक जीवन पद्धति का नाम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 76 है, दीनदयाल के अनुसार जो व्यक्ति राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करते हैं करते उन्हें का हक नहीं मिलना चाहिए। ए समान व्यवहार, बी अधिकार मांगने, सी सदाचार व्यवहार, डी ये सभी। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है बी अधिकार मांगने का हक नहीं मिलना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77 है, 25 सितंबर को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ए पंडित दीनदयाल जी के जन्म, बी महात्मा गांधी के जन्म, सी रविंद्रनाथ जी के जन्म, डी शंकराचार्य के जन्म। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा ए पंडित दीनदयाल जी के जन्म पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 78 है, एकात्म अखंड आकृति में प्रत्येक कारक व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र, विश्व का ब्रह्मांड का क्रमिक विकास होता है, किसका विचार है? ए पंडित दीनदयाल का, बी महात्मा गांधी का, सी विवेकानंद का, डी स्वामी जगत गुरु का। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए पंडित दीनदयाल का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 79 है, उपाध्याय जी भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष पद पर कार्य किया। ए उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ तक, बी उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक, सी उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक, डी उन्नीस सौ चौसठ से उन्नीस सौ पैंसठ तक। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा ए उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ से ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 80 है, आजादी केवल तभी सार्थक हो सकती है जब यह हमारी संस्कृति की अभिव्यक्ति का जरिया बनती है। किसके विचार हैं? A Madan Mohan Malviya, B Vivekananda, C Tagore, D Pandit Deendayal. तो आपका डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड, पंडित दीनदयाल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81 है, धर्म सर्वोच्च है, हमारे राज्य के लिए आदर्श होना चाहिए। ए समाज धर्म, बी धर्म का राज्य, सी आर्थिक राज्य, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका बी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, धर्म का राज्य। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82 है, दीनदयाल उपाध्याय ने भारत के सामने समस्याएं आने का कारण है। दीन दीनदयाल उपाध्याय ने भारत के सामने समस्याएं आने का कारण है। ए राष्ट्रीय पहचान की उपेक्षा, बी समाज की पहचान की उपेक्षा, सी सांस्कृतिक पहचान की उपेक्षा, डी इनमें से सभी। तो ए वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, राष्ट्रीय पहचान की उपेक्षा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83 है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रमुख पत्रिकाएं थी। ए राष्ट्रीय धर्म, बी पर्जन्य, सी स्वदेश, डी उपयुक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। क्वेश्चन नंबर 84 है, पंडित दीनदयाल की मुख्य रचनाएं क्या है? ए राजनीतिक डायरी, बी सम्राट चंद्रगुप्त, सी सतगुरु शंकराचार्य, जगत गुरु शंकराचार्य और डी है उपरोक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85 है, दीनदयाल उपाध्याय के प्रमुख विचार थे। ए हिंदूवाद की अवधारणा, बी समानता की अवधारणा, सी सनातन धर्म संस्कृति के पक्षधर, डी उपरोक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, किसके विचार हैं जब अंग्रेज हम पर राज कर रहे थे तब हमने उनके विरोध में गर्व का अनुभव किया, लेकिन हैरत की बात है कि अब जबकि अंग्रेज चले गए पश्चिमीकरण प्रगति का पर्याय बन गया है। तो ए है Mahatma Gandhi, B Vivekananda, C Tagore, D Pandit Deendayal. तो डी वाला ऑप्शन सही होगा, पंडित दीनदयाल का कथन है, ये विचार है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, उपाध्याय जी के अनुसार धर्म का मूल सिद्धांत क्या है? ए शाश्वत, बी सार्वभौमिक, सी व्यवहारिक, डी ए और बी दोनों। तो डी वाला ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों, यानी शाश्वत और सार्वभौमिक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88 है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अनमोल विचार थे। ए हमारी राष्ट्रीयता का आधार भारत माता है, बी स्वप्रेम, सी आत्मीयता, आत्मीयता और डी है जागरूकता। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ए, हमारी राष्ट्रीयता का आधार भारत माता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89 है, मानव प्रकृति में दोनों प्रवृत्तियां रही हैं, एक तरफ क्रोध और लोभ तो दूसरी तरफ प्रेम और त्याग, किसका कथन है? A Nehru, B Madan Mohan Malviya, C Tagore, D Deendayal Upadhyay. तो डी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, दीनदयाल के अनुसार आजादी सार्थक तभी हो सकती है जब हमारी ए संस्कृति की अभिव्यक्ति का साधन बन जाए, बी संस्कृति भावना का साधन बन जाए, सी मानवता की भावना का साधन बन जाए, डी एकात्म मानव दर्शन की भावना बन जाए। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है वह है ए, संस्कृति की अभिव्यक्ति का साधन बन जाए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91 है, भारत के सामने समस्याएं किसकी उपेक्षा से आती है? ए समाज की पहचान, बी राष्ट्र की पहचान, सी राजनीति की पहचान और डी है स्वतंत्रता की पहचान। तो बी वाला ऑप्शन सही है, राष्ट्र की पहचान। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 है, दीनदयाल जी के अनुसार मानव की प्रगति क्या है? ए अर्थ शरीर प्रगति, बी मन बुद्धि की प्रगति और सी है आत्मा की प्रगति, डी है उपरोक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन सही है, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, दीनदयाल ने मानवीय स्वभाव की प्रवृत्तियां बताई है। ए क्रोध और लालच एक साथ, बी प्यार और बलिदान दूसरे साथ, सी ए और बी दोनों, डी घृणा एवं नफरत दोनों हाथ। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा सी ए और बी दोनों, क्रोध और लालच एक साथ, प्यार और बलिदान दूसरे हाथ। देखिए क्रोध और लालच एक हाथ, प्यार और बलिदान दूसरे हाथ, यानी सी वाला ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, दीनदयाल उपाध्याय ने किसका लक्ष्य बनाकर जीवन भर कार्य किया? ए राष्ट्र निर्माण, बी समाज सेवा, सी देश सेवा, डी ए और बी दोनों। तो डी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95 है, दीनदयाल ने शादी किया था? ए हाँ, बी नहीं, सी शायद हाँ, डी शायद नहीं। तो बी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, हाँ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 96 से पंडित दीनदयाल उपाध्याय थे। ए एक गंभीर दार्शनिक, बी एक गहन विचारक, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो सी वाला ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों, एक गंभीर दार्शनिक थे और एक गहन विचारक भी थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, पंडित जी किसकी सहायता से आरएसएस संघ में सम्मिलित हुए? ए भाऊ राव जुगादे और बी नानाजी देशमुख और सी है नेहरू, डी ए और बी दोनों। तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, भाऊ राव जुगादे।
और बी है आपका नानाजी देशमुख, ये दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, सनातन धर्म कॉलेज में उनकी मित्रता किससे हुई? ए बलवंत महाशब्दे और बी सुंदर सिंह भंडारी, सी है ए और बी दोनों, डी उपरोक्त सभी। तो आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99 है, दीनदयाल जी ने इंटरमीडिएट की परीक्षा पिलानी में उत्तीर्ण की। ए विशेष योग्यता, बी प्रथम श्रेणी, सी द्वितीय श्रेणी, डी तृतीय श्रेणी। तो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए विशेष योग्यता, विशेष योग्यता। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 100 है और आज का लास्ट क्वेश्चन, सनातन धर्म कॉलेज कानपुर में ग्रेजुएशन की डिग्री किस सन में हासिल की? तो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, ए 1940, बी उन्नीस सौ उनतालीस, सी उन्नीस सौ इकतालीस और डी है उन्नीस सौ उनतालीस। तो दो ऑप्शन एक ही दिया हुआ है, लेकिन सही ऑप्शन है फ्रेंड्स आप डी कहिए या बी कहिए, क्योंकि एक ही ऑप्शन है, तो यही सही होगा आपका, बी वाला या डी वाला जो भी कह लीजिए, उन्नीस सौ उनतालीस क्योंकि एक ही ऑप्शन है। और उन्होंने उन्नीस सौ सैंतीस में वहां पर एडमिशन लिया हुआ था, ठीक है, सनातन धर्म कॉलेज में, और दो वर्ष तक वहीं पर हॉस्टल में रहे थे, ठीक है। चलिए आज का क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज में कुछ और नए क्वेश्चन के साथ। दो पार्ट और बनेगा इसका 50-50 का, कल अपलोड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि कल पेपर तो है नहीं, मेरे को फुल टाइम है मेरे पास, ठीक है। Thank you.